Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसे को, और ये ऐसे को honour killing पर। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है आप सभी के लिए, स्पेशली SSC, CGL, CHSL और अदर एग्जाम्स के लिए आप इसको तैयार कर सकते हो। और इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को जरूर देख लीजिएगा, जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सभी आपको इस सीरीज़ के अंतर्गत मिल जाएंगे। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको तैयार कर सकते हो बढ़िया तरीके से। राइट फ्रेंड्स, इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको Hindi और English दोनों में मिल जाएगी। इनमें आपको सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स जो है वो सब मिल जाएंगे। साथ ही साथ विद इन वर्ड लिमिट आपको सारे टॉपिक्स मिलेंगे, क्योंकि ज़्यादातर जितनी बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं उन सब में वर्ड लिमिट काफ़ी ज़्यादा होती है, यानी वर्ड जो है काफ़ी ज़्यादा एक्सीड करते हैं वर्ड लिमिट से। तो ये इशू आपका इससे सॉल्व हो जाएगा। इस बुक के थ्रू आपको जितने भी टॉपिक्स मिलेंगे वो सारे के सारे विद इन वर्ड लिमिट मिलेंगे, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड होंगे और ऐसे लेटर दोनों ही आपको सिंगल बुक में मिल जाते हैं। तो अलग से आपको दो बुक भी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और लोएस्ट कॉस्ट में आपको ये बुक मिल जाएगी, एडिशनल थर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पर इन बुक्स को ले सकते हो अपने एग्जाम के हिसाब से, SSC, CGL, CHSL, GST या फिर IBPS PO के लिए। राइट फ्रेंड्स, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। Let's start. सो दोस्तों स्टार्टिंग हम लोग यहाँ पर करेंगे इंट्रोडक्शन से, कैसे इस टॉपिक को एक्सप्लेन करना है देख लेते हैं। शुरुआत आप कर सकते हो कि honour killing is the killing of a family member on the belief that the victim has brought shame to the family और has violated the rules set up by the community. ठीक है, यानी honour killing क्या होती है, ऐसी ऑनर इसको बोलते हैं जब फैमिली मेम्बर जो है कोई जो है उसको किल करना इस बेसिस पर कि वो फैमिली के लिए शेम है या उसने जो कम्युनिटी है उसके रूल्स को वायलेट किया है, उसके बेसिस पे किसी को किल करना, किसी को मारना honour killing कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हैं इसके बारे में। Generally women become the victim of honour killings where the male family members kill them due to shame. ठीक है, यानी जो नॉर्मली जो होता है, जनरली जो होता है, वुमेन जो होती है इसकी विक्टिम बनती है, यानी महिलाएं जो होते हैं वही जो है इसकी प्राइम विक्टिम बनती हैं, क्योंकि जो है मेल फैमिली मेम्बर्स जो है उनको शेम की वजह से जो है उनको किल कर देते हैं, उनको मार देते हैं। ठीक है, तो ये सिचुएशन रहती है honour killing में, आप यहाँ पर बता सकते हो। ठीक है, सो जनरल कॉमन जो है इसके बारे में ओवरव्यू आप दे सकते हो कि honour killing होती क्या है, बेसिक बेसिक डेफिनेशन बेसिकली यहाँ पर आप दे सकते हो। Right. In some cases both men and women can become victims of honour killings. ठीक है, यानी कुछ केसेस में मेन और वुमेन दोनों ही विक्टिम बन सकते हैं honour killings के। ठीक है, वो टाइप वो बेसिकली डिपेंड करता है कि किस टाइप का मामला है। Right.
It is a type of violence practised within the family. ठीक है, ये एक तरह का वॉयलेंस होता है, एक तरह का अत्याचार होता है जो कि विद इन फैमिली होता है, फैमिली मेम्बर्स के द्वारा ही होता है, राइट। तो यहाँ पर आप दोस्तों ये भी बता सकते हो कि इसको कोई बाहर के लोग, जो ये वॉयलेंस होता है ये कोई बाहर के लोग नहीं करते, आपकी फैमिली मेम्बर्स ही करते हैं, right. Many countries have put strict laws against this practice, यानी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इसके अगेंस्ट जो है कई सारे लॉज भी दिए हैं और स्ट्रिक्ट लॉज बनाए हुए हैं ताकि honour killing को जड़ से ख़त्म किया जा सके, राइट। तो यहाँ पर इस तरह से दोस्तों आप इंट्रोडक्शन में इस टॉपिक को एक्सप्लेन कर सकते हो और यहाँ तक I hope आपको समझ में आया होगा। आगे मूव करते हैं हम लोग बॉडी सेक्शन में। तो बॉडी में आप यहाँ पर लिख सकते हो it is normally done to protect the family's honour, यानी honour killing कब की जाती है? जब अपनी को जो भी फैमिली है उसके ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपनी फैमिली की बेसिकली ऑनर को, अपनी इज्जत को बचाने के लिए ही क्या होता है, honour killing की जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो इसके बारे में और डिटेल में यहाँ पर बता सकते हैं। In male dominated societies the activities of women and girls are closely monitored. ठीक है, यानी मेल डोमिनेटेड सोसाइटीज़ में क्या होता है, जो एक्टिविटीज़ होती हैं वुमेन या फिर गर्ल्स की, उनको क्लोजली मॉनिटर किया जाता है। ठीक है, उन पर ध्यान रखा जाता है, right. Victims that are subjected to honour killings are believed to have been involve in actions that are considered sexually immoral. ठीक है, यानी कि आप यहाँ पर बता सकते हो जो भी विक्टिम्स होते हैं जिनको honour killing, जिन जिनको बेसिकली ऑनर किल किया जाता है, उनमें किसी ना किसी तरह का यहाँ पर आप बता सकते हो कुछ ना कुछ ऐसे एक्शन इन्वॉल्व होते हैं जिनको सेक्सुअली इमोरल समझा जाता है। ठीक है, इसी की वजह से honour killing होती है, राइट। तो यहाँ पर आप प्राइम रीज़न बता सकते हो कि क्या मेन कारण है honour killing के पीछे, तो उसको भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो। A woman is targeted to kill for various reasons such as having sexual relationship before marriage or outside marriage, seeking divorce or separation from her husband. ठीक है, यानी जो वुमेन है उनको कई तरह से टारगेट किया जा सकता है, कई तरह से उनको मारने के लिए टारगेट किया जा सकता है honour killing में, चाहे वो सेक्सुअल रिलेशनशिप हो बिफोर मैरिज या फिर आउटसाइड मैरिज हो, ठीक है, या फिर डाइवोर्स हो या फिर सेपरेशन हो किसी भी तरह का अपने हस्बैंड से। तो इस सभी कारणों की वजह से जो है वुमेन को जनरली बेसिकली टारगेट बनाया जाता है honour killing के रिस्पेक्ट में, राइट। तो यहाँ पर जो है आप बता सकते हैं, सिचुएशन बता सकते हैं कि इन सिचुएशन में जो है honour killing होती है, राइट। तो यहाँ तक आप लोग इस तरह से लिखोगे इसमें। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, और भी चीज़ें यहाँ पर आप बताओगे, बॉडी में ही हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे कि in few cases a man and women decide to run away from their family because they are in love with each other. ठीक है, मतलब कई केसेस में ऐसा भी होता है कि मैन और वुमेन डिसाइड करते हैं कि भाग जाएं वो, ठीक है, कहीं और अपनी फैमिली से, क्योंकि वे एक दूसरे को प्यार करते हैं, लव करते हैं। Still their family do not support their marriage as it is intercaste और इंटर रिलीजन।
ठीक है, तो उस केस में भी क्या होता है कि उनकी फैमिलीज जो है उनको सपोर्ट नहीं करती हैं, ठीक है, और क्योंकि जो बेसिकली इंटर कास्ट या फिर इंटर रिलीजन मैरिज के कारण, ठीक है, जिसकी वजह से फिर honour killing हो, होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप बता सकते हो जो प्राइम प्राइम रीज़न है, मेन रीज़न है किस वजह से क्या क्या सिचुएशन बनती है honour killing के रिस्पेक्ट में, राइट। इसके बाद देखो, in the states of Haryana, Punjab and Uttar Pradesh of India the maximum number of honour killings take place, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो honour किलिंग्स होती है वो होती है आपकी हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में, ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा honour किलिंग्स होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये भी बता सकते हो, जो डेटा है वो भी यहाँ पर आप दे सकते हो इसके रिगार्डिंग, राइट दोस्तों। इसके बाद आगे मूव करते हैं। These cases remain legally unreported to the police due to the direct or indirect support from the villagers, ठीक है, यानी जो है ये जो केसेस होते हैं वो अनरिपोर्टेड रहते हैं, मतलब इनको कोई रिपोर्ट नहीं करता पुलिस को, ठीक है, क्योंकि इनका सपोर्ट जो है जो विलेजर्स होते हैं वो वो सपोर्ट करते हैं इसका, ठीक है, इस वजह से लीगली ये रिपोर्ट नहीं किया रखा जाता इस तरह के केसेस को, ठीक है। In India women are victim of 97% of honour killings act, ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो इंडिया में जो वुमेन है वो 97% जो honour किलिंग्स एक्ट में विक्टिम बनती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसके रिगार्डिंग जो है डेटा दे सकते हैं, कुछ फैक्ट्स भी डाल सकते हैं ताकि और आपका ऐसे अट्रैक्टिव हो जाए, अट्रैक्टिव लगे, राइट दोस्तों। तो यहाँ तक अच्छे से आप लोग इसको लिखोगे। इसके बाद फाइनली हम लोग मूव करते हैं दोस्तों कंक्लूजन में, ठीक है। कंक्लूजन में आप बता सकते हो इसके रिगार्डिंग गवर्नमेंट का क्या रोल है, गवर्नमेंट ने क्या किया है इसके रिगार्डिंग, राइट। और भी चीज़ें यहाँ पर आप बता सकते हैं, जैसे in some countries judicial system fail to take actions to the laws against the killing committees, ठीक है, यानी कि कुछ कंट्रीज में क्या होता है जो जुडिशियल सिस्टम है वो इसके अगेंस्ट एक्शन नहीं ले पाता, क्योंकि जो किलिंग कमिटीज़ होती हैं, यानी जो इस तरह की कमिटीज़ या इस तरह के जो लोग होते हैं वो उनके अगेंस्ट कोई स्ट्रिक्ट लॉज नहीं बने होते, राइट। तो ये भी सिचुएशन बनती है, इसको भी आप बता सकते हो। The government of India should have strict laws against the people who not only commit a heinous crime but also support it by hiding it and removing the evidences or reporting it as suicide, ठीक है। तो यहाँ पर आप बता सकते हो जो गवर्नमेंट को इसके अगेंस्ट जो है स्ट्रिक्ट लॉज बनाने की ज़रूरत है, कड़े कानून बनाने की ज़रूरत है, ताकि जो है इसको ख़त्म किया जा सके पूरी तरह से, और इसमें जो है जो ये जो क्राइम है इस इसके जो सपोर्ट कर रहे हैं उनको भी दंडित किया जा सके, चाहे वो एविडेंसेस को हटा के कर रहे हो, एविडेंसेस को छुपाने में हेल्प कर रहे हो, या फिर इसको एज अ सुसाइड रिपोर्ट कर रहे हो, ठीक है। तो इसके लिए भी जो है यहाँ पर उसके अगेंस्ट कड़े कानून होने चाहिए, राइट। तो यहाँ पर आप बता सकते हो रोल क्या है गवर्नमेंट का, कैसे गवर्नमेंट इसके अगेंस्ट एक्शन ले, ठीक है। तो वो भी आप यहाँ पर सजेशन दे सकते हैं अपने हिसाब से, राइट दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं। This grave offence needs immediate attention and should be monitored as people are still losing their life in the name of honour. ठीक है, यानी ये जो ग्रेव ऑफेंस है, ये जो गंभीर एक तरह से ऑफेंस है, ठीक है, तो इसको इमीडिएट अटेंशन की ज़रूरत है, मतलब इस पर इस पर कड़ी कार्रवाई की जाए, ठीक है, एक तरह से इस पर ध्यान दिया जाए और इसको मॉनिटर किया जाना चाहिए कि कहाँ पे इस तरह के केसेस निकल रहे हैं, कहाँ से निकल के आ रहे हैं, उन उन जगहों पर और भी ज़्यादा रोक लगाने की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि अभी भी लोग जो है इस इस ऑनर की वजह से ऑनर की वजह से अपनी लाइफ खो रहे हैं, राइट। तो इस तरह से दोस्तों इस टॉपिक को आप लिख सकते हो बहुत ही बेस्ट वे में, और आई होप आपको समझ में आया होगा कैसे इसको लिखना है। तो एग्ज़ाम में अगर ये टॉपिक आपके पूछा जाता है तो आप उसको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बहुत ही अच्छे से इलेबोरेटिव तरीके से लिख सकते हो, राइट। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा टॉपिक कैसे लिखना है। इसके साथ ही साथ दोस्तों आप इन प्लेलिस्ट को वॉच कर लेना जो आपको Hindi और English दोनों में ही मिल जाएंगी। एसे लेटर दोनों ही आप तैयार कर सकते हो, इन सभी को अच्छे से तैयार कर लेना। साथ ही साथ प्रेसिक्स राइटिंग की पूरी प्लेलिस्ट को वॉच कर लेना, ताकि अगर प्रेसिक्स पूछा जाता है आपके एग्जाम में तो उसको भी आप कर पाओ। और साथ ही साथ एप्लीकेशन की भी प्लेलिस्ट वॉच कर सकते हो, एप्लीकेशन भी मैं यहाँ पर आपको करा रहा हूँ इस सीरीज़ के अंतर्गत। तो जो इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है Hindi English दोनों में करा दूंगा इसी प्लेलिस्ट में, तो वो आपको इस प्लेलिस्ट से आपको वीडियोस मिल जाएंगे। तो इन सारी प्लेलिस्ट को आपको वॉच कर लेना है ताकि आप अच्छे से अपने डिस्क्रिप्टिव पेपर को तैयार कर सको। और एग्जाम में कुछ भी आ सकता है तो उस हिसाब से आपको सारी चीज़ें तैयार करनी पड़ेगी। लेटर, एसे, प्रेसिक्स, एप्लीकेशन, चारों चीज़ें आपको तैयार करनी है, ठीक है। अगर आप CGL की तैयारी कर रहे हो, अगर आप CHSL की कर रहे हो तो प्रेसिक्स फिर भी आप तैयार कर सकते हो, हालांकि नोटिफिकेशन में प्रेसिक्स नहीं है, ठीक है। बाकी आप थोड़ा सा अगर पढ़ के जाओगे, इन केस अगर पूछ लिया जाए तो आप उसको कर सकते हो, ठीक है। बाकी के एप्लीकेशन और लेटर जरूर आपको तैयार करके जाना है, राइट। तो इसलिए आप इन प्लेलिस्ट को जरूर पूरा कंप्लीटली वॉच कर लेना, राइट दोस्तों। तो आई होप आपका आज का वीडियो आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, आप सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। इसके साथ ही साथ आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर फॉलो कर सकते हो, यहाँ पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी, तो ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, राइट। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में ही मैं पिन कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली जो है टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हो, राइट दोस्तों। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.